बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस कर रहे हैं Differential Equation 1, उसका Lecture 18 है। मेरे चैनल का नाम Asif Mahmood Ap Mathematics है। यहाँ पर F S C, B S, B S C और एम एस सी Mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। आज हम डिस्कस करेंगे Differential Equation Solvable for Y। देखें, जब आप किसी इक्वेशन को Solvable for Y discuss करते हैं तो उस इक्वेशन में जो y है वो सिंगल पावर में आए, तो आप क्या करेंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो y को आप एक साइड पे कर लेंगे और आप इसका डेरिवेटिव लेंगे विद रिस्पेक्ट टू x, और dy बटा डी एक्स को हम डिनोट करते हैं p से। देखें यहाँ पे आप गौर करें, इस इक्वेशन में जो हमारे पास y है वो देखें सिंगल पावर में है, यहाँ x है, x square में भी है और x वन पावर में भी है, तो इसको आप कभी Solvable for x नहीं कर सकते, इसको आप Solvable for y करेंगे। तो देखें किसको सॉल्व करेंगे, जो आपके पास नेगेटिव है इसको y को आप एक साइड पे कर लें, ये नेगेटिव है इधर अगर positive, three y p is equal to x p square plus q x square. तो आप इस इक्वेशन को p पे डिवाइड कर लें या थ्री पी पे डिवाइड कर लें, एक ही बात है। तो x p square over three p plus q x square over three p, तो y is equal to cancel कर लें, x p over three plus q x square over three p. तो ये हमारे पास, अब हम इसको Solvable for y करेंगे तो हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x। जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d y over d x, यहाँ देखें यहाँ दो फंक्शन हैं, यहाँ पे हैं, वन बाई थ्री को आप बाहर लिख लें, x का डेरिवेटिव वन पी आ गया प्लस अब p, अब x as it, p का derivative d p over d x plus q over three हमारे पास कांस्टेंट है, यहाँ दो फंक्शन है X स्क्वेयर और इसको ऊपर ऊपर में ले जाऊँ तो p की power minus one, x square as it, इसका डेरिवेटिव लें माइनस वन पावर शुरू में उसकी पावर एक कम, d p over d x, p का derivative d p over d x plus p हमारे पास one over p as it, x square का डेरिवेटिव टू एक्स। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे d y over d x, इसको मल्टीप्लाई कर लें, p over three plus x over three d p over d x plus, इसको आप नीचे लिख सकते हैं minus q x square over three p square d p over d x. ये नीचे अगर पॉजिटिव और ये नेगेटिव के आगे हमारे पास स्टार्ट में, तो प्लस इसको मल्टीप्लाई करें q O q two x over three p अब आपको पता है कि d y d y over d x किसके बराबर होता है, पी के, तो इसकी वैल्यू आप पुट करें पी। तो नेक्स्ट हम इसको सॉल्व करते हैं। हमारे पास ये फाइनल आ गया, ये P is equal to P over three plus X over three d P over d X minus Q X square over three P square d P over d X d X plus two Q X over three P is एक। अच्छा, अब आप इसको आप सॉल्व हम सॉल्व करेंगे। अब आपको इसको इधर माइनस कर दें, यहाँ से आप कॉमन ले लें, सॉरी इन दोनों में से d P over d x common आ जाएगा, तो हमारे पास x over three minus Q x square over three P square. तो ये हमारे पास फाइनल आ गया। ये पी, इसको इधर माइनस करें, पी ओवर थ्री, इसको इधर पॉजिटिव हो जाएगा, plus Q square over sorry ये वाला minus two two Q X over three P, इसके एलसीएम three P minus P, two P over three minus two Q X over three P. तो यहाँ से आप कॉमन ले लें एक्स ओवर थ्री, कॉमन लेंगे one minus Q X over P square d P over d X, यहाँ से भी आप कॉमन ले लें टू ओवर थ्री कॉमन, तो क्या आ जाएगा पी माइनस टू कॉमन जाएगा Q X over P into is equal to X over three one minus Q X over P square d P over d X. तो देखें जब आपने फाइनली यहाँ से कॉमन लिया तो आपके पास जो फैक्टर बना यहाँ पे, वो फैक्टर आपके पास आया, जो यहाँ पे फैक्टर आपके पास है one by three minus three X over P square into two P minus X d P over d X is equal to zero. जब हमने इसके फैक्टराइजेशन किया तो हमारे पास ये आंसर आया। तो अब आप इसको सॉल्व करें, आप one over three minus three X over P square is equal to zero, two P minus X d P over d X is equal to zero. इसको तो ले जाएँ, two P minus is equal to X d P over d X.
तो अब आप सेपरेबल करें, डी पी के साथ पी वाले रकम आए और डी एक्स के साथ एक्स वाले फैक्टर आए। इसको तो ले आए डी एक्स ओवर एक्स और one over two P D P करें इसको इंटीग्रेट, ये आ जाएगा one over x d x one over two one over P d P. तो ये आ गया natural log of x is equal to one by two log of p plus log of c. तो आप क्या कर सकते हैं, आप टू की तो मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो ये आ जाएगा हमारे पास log of x square log of p into c. तो लॉग से लॉग कैंसिल, हमारे पास एक्स स्क्वायर आ जाएगा पी ओवर सी। यहाँ से पी की वैल्यू ले लें, पी की वैल्यू आ गई एक्स स्क्वायर ओवर सी। इसको बोले इक्वेशन नंबर टू। जो हमारे पास स्टार्ट में इक्वेशन थी इसको आप क्या बोलें, इक्वेशन नंबर वन। ये है x p square minus three y p plus q x square is equal to zero. ये जो इक्वेशन नंबर वन है, उठा के पी की वैल्यू यहाँ पुट कर दें, इसमें पी की वैल्यू रिप्लेस करेंगे x into x square over c का square minus three y p की value x square over c plus q x square is equal to zero. इसको सॉल्व कर लें, x x four over c square minus three x square over c plus q x square is equal to zero. इसको सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दें, c four x square minus three y x square c plus q c square x square is equal to zero, which is required solution. ये हमारे पास क्या आ गया, जनरल सोल्यूशन। देखें मैंने इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट किया with respect to x, d y बड़ा डी एक्स की वैल्यू क्या होती है पी, और यहाँ से d p over d x common ले लिया, यहाँ से मैंने टू पी, देखें दोनों में जो कॉमन आ रहा है वो सेम फैक्टर आ रहा है, तो इसको कॉमन ले लें आप, तो टू पी माइनस एक्स, तो जिसमें d p over d x है इसको आप सॉल्व कर लें, वहाँ से आप पी की वैल्यू निकालेंगे। जैसे मैंने पी की वैल्यू निकाली थी, हमारे पास आई थी एक्स स्क्वायर ओवर सी, तो उसको आप इक्वेशन नंबर जो वन है ये वाली इसमें पुट कर दें तो वही आपके पास जनरल सोल्यूशन होगा। तो देखें मेरे पास जो पी की वैल्यू आई थी, ये देखें पी की वैल्यू एक्स के एक्स स्क्वायर इंटू सी। अब हमारे पास सेकंड क्वेश्चन है, इसका सॉल्व करेंगे। सेकंड हमारे पास है x eight p square plus three x p plus nine y is equal to zero. देखें ये भी equation solvable for x y है, सॉरी वाई यहाँ क्या है सिंगल पावर। देखें एक्स यहाँ वन पावर भी है और एट भी है, तो ये सिर्फ जो इक्वेशन है ये Solvable For Y है। मैंने बताया कि अगर आपने Solvable For Y करना है तो y एक दफ़ा आए और y की पावर क्या हो, वन हो। इसको इधर इसको दूसरा ले जाएँ, nine y is equal to minus x eight p square minus three x p. तो डिफ्रेंशिएट, इस इक्वेशन को वन बोलें, differentiate with respect to x, तो nine d y over d x, तो इस पर लगाएं पावर रूल, पावर शुरू में उसकी पावर एक कम, तो पी स्केयर आ गया, माइनस एक्स की पावर एट एज इट, इस पे पावर पावर शुरू में उसकी पावर एक कम, d p over d x minus three x का डेरिवेटिव वन क्या आ गया p minus three x as it p का derivative d p over d x, तो nine d y over d x, आपको पता है कि d y over d x हमारे पास क्या होता है p, nine p minus eight x seven p square minus x eight two x eight p d p over d x minus three p minus three x d p over d x. यहाँ से d p over d x common ले लें, तो बाकी फैक्टर आप इधर लें, इसको इधर आकर क्या हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व पी ये इधर आकर positive plus eight x seven p square, तो यहाँ से आप कॉमन लेंगे d p over d x, तो हमारे पास आ जाएगा minus two x eight p minus three x. तो यहाँ से आप एक्स भी कॉमन ले सकते हैं, एक्स कॉमन ले लें, माइनस भी कॉमन ले लें, minus x common d p over d x two x seven p plus three, इधर से आप कॉमन ले लें ये फोर पी कॉमन, तो क्या आएगा थ्री प्लस ये आ गया हमारे पास थ्री और ये आ गया टू एक्स सेवन पी, तो इसको जरा पॉजिटिव कर लें, four p four p three plus x two x seven p plus x d p over d x two x seven p plus three is equal to zero. देखिए सेम फैक्टर है, four p plus x d p over d p over d x into three plus two x seven p is equal to zero, four p plus x d p over d x is equal to zero, three plus two x seven p is equal to zero. तो मैंने कहा था जहाँ डी पी बटा डी एक्स, यहाँ से अपना सोल्यूशन फाइंड कर लें आप, तो four p minus is equal to x d p over d x, ये हो अगर माइनस, तो अब आप सेपरेबल कर लें पी के साथ पी वाले में और डी के साथ डी, इसको डिवाइड कर दें, इसको मल्टीप्लाई कर दें, सेपरेबल डी एक्स ओवर एक्स और d p over four p, यहाँ लिख लें माइनस, तो करें इसको इंटीग्रेट। तो देखिए हमने जब सॉल्व किया था तो यही देखें इक्वेशन आएगी, हमने इसको सॉल्व किया Solvable For X, इसके फैक्टराइजेशन किए तो देखें यही फैक्टर हमारे पास आए थे, इसको मैंने सॉल्व कर लिया। जब आप इसको इंटीग्रेट करेंगे d p over p minus four one over x d x, तो ये क्या आ जाएगा log of p minus four log of x plus log of c। तो आप लिख सकते हो लॉग ऑफ पी, ये पावर क्या बन जाएगी मल्टीपल, लॉग ऑफ एक्स की power minus four plus log of c, तो log of p log of x की पावर माइनस फोर इंटू सी, जिसको मैं लिखता हूँ log of p log of c over x four, log से log cancel, p is equal to c x four. तो मैंने कहा था कि ये p की वैल्यू आप इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे। ये इक्वेशन नंबर वन क्या थी, X eight p square plus three x p plus nine y is equal to zero. तो ये पी की वैल्यू उठा के अब यहाँ पुट कर दें, तो एक्स एट पी की value c over x four का square plus three x x p की value c over x four plus nine y is equal to zero. इसको सिंप्लीफाई कर लें तो आपके पास ये इसका रिक्वायर्ड आंसर है। ये हमारे पास क्या है इसका जर्नल सोल्यूशन। एक और इसकी इक्वेशन है जो हमारे पास Solvable For p है, उसमें हमारे पास जो क्वेश्चन है वो दिया गया है हमारे पास, उसमें हम इसको इसको Solvable For p करेंगे, p square plus three x p minus y is equal to zero. देखें इसको हम Solvable For x भी कर सकते हैं, Solvable For Y, तो हम इसको पहले ईजी है कि हम इसको Solvable For Y करें, तो Y को तो पॉजिटिव कर दें, y is equal to p square plus three x p, differentiate with respect to x, तो ये आ जाएगा d y over d x, इसका डेरिवेटिव लें two p d p over d x plus three, x का derivative one, sorry x as it, p का derivative d p over d x, फिर x का derivative one p as it. तो आपको पता है डी वाई बटा डी एक्स का होता है पी, तो two p d p over d x plus three x d p over d x plus three p, इसको इधर माइनस कर दें तो क्या आ जाएगा माइनस टू पी, तो two p plus three x d p over d x आप क्या ले लें कॉमन, इसको जो मल्टीप्लाई कर दें इसको तो क्या करते हैं divide, minus two p d, ये तरह मल्टीप्लाई ये तरह का divide, d p is equal to two p plus three x, इसको उधर ले जाएँ, ये हमारे पास आ जाएगा two p d x over d p plus three x three x, ये तरह अगर पॉजिटिव ये तरह माइनस टू पी। तो देखें अब हम इसको इस इक्वेशन को डिवाइड करेंगे टू पी पे, dividing by dividing by two P, तो क्या आ जाएगा d x over d P plus three over two P X is equal to minus one, which is linear equation, which is linear equation. आपको पता है लीनियर इक्वेशन क्या थी आपके पास कि d Y over d X plus P of X into Y is equal to Q of X. देखें यहाँ इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या है Y, तो Y क्या हो सिंगल पावर में। देखें यहाँ X क्या है सिंगल पावर में, तो इसका मल्टीपल क्या होना चाहिए था वन, इसलिए मैंने इसको टू पी से डिवाइड किया। तो अब आप देखें ये क्या है इंटीग्रेशन फैक्टर क्या है पी ऑफ एक्स, तो निकालेंगे इंटीग्रेशन फैक्टर क्या है ई की power three over two P d P, तो ई थ्री ओवर टू को बाहर ले लें, one over P d P, तो ये आ जाएगा हमारे पास three over two natural log of P, जिसको मैं लिखता हूँ ई की पावर पी की पावर थ्री बाई टू, तो लॉग से एंटी लॉग कैंसिल, तो पी की पावर क्या आ जाएगी थ्री बाई टू, तो पी थ्री बाई टू का आप इससे मल्टीप्लाई कर दें, जो आपके पास लीनियर इक्वेशन ये बन जाएगी। मल्टीप्लाई करें, देखें हमारे पास पी की वैल्यू क्या आ गई थ्री बाई टू, तो आप इसको इक्वेशन नंबर ए से क्या कर देंगे मल्टीप्लाई। मैंने बताया था कि जब लीनियर इक्वेशन को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये फ़ौरन क्या बन जाता है डेरिवेटिव। देखें ये डेरिवेटिव बनेगा डी ओवर डी पी, ये डेरिवेटिव बनेगा एक एक्स का और एक उसके साथ जो फंक्शन मल्टीप्लाई पी के बाद three by two is equal to minus P by three by two, तो इंटीग्रेट डेरिवेटिव से इंटीग्रेशन कैंसल, एक्स की पावर थ्री बाई टू इसकी इंटीग्रेशन करें माइनस पी की power five by two over five by two plus C constant of integration, तो एक्स पी की पावर थ्री बाई टू ये हो जाएगी minus two over five P की power five by two is plus C, इसको जो पॉजिटिव कर लें, एक्स पी की power three by two plus two over five की पावर पी की power five by two is equal to C. तो यहाँ से आप कॉमन ले सकते हैं पी की पावर थ्री बाई टू को, ये फाइव बाई टू सॉरी, तो ये हमारे पास पी बाई या फिर आप थ्री लें तो ये हमारे पास आ जाएगा ये, अगर इसका भी एलसीएम आप ले सकते हैं, LCM five X, five X plus two P two P is equal to five C. देखें ये फाइव इधर मल्टीप्लाई होगा तो क्योंकि फाइव सी भी कांस्टेंट है और सी भी कांस्टेंट है, उसको आप सिंपल सी लिख लें। तो ये हमारे पास क्या है रिक्वायर्ड आंसर। ये वेरी वेरी Important lecture था, इसमें कोई इशू हो तो आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं।